October मासिक राशिफर, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल जहां हम आपके लिए लाए हैं खास मासिक राशिफर, आज हम बात करेंगे October 2024 के मासिक राशिफर की, ये महिना नवरात्र, दशेहरा और कर्वा चौच जैसे महत्वपूर्न तेवहारों का महिना है, जो आपके जीवन में नई उर्जा और उत्साल लाएगा, इस महिने ग्रहों की चाल और उनकी स्थिती, आपकी राशिफर क्या प्रभाप डालेगी, और कैसे आप अपने जीवन में सफलता और समृद्धी ला सकते हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे, तो चलिए, शुरू करते हैं, अक्टोबर का महिना हर राशी के लिए कुछ खास लेकर आ रहा है, इस महिने में आपको अपने करियर में नई उचाया चूने का मौका मिलेका, आप अपने परिवार के साथ हसी खुशी ये पल बताएंगे, और रिष्टों में प्यार और समझदारी बढ़ेगी, और जीवन पर गहरा प्रभाफ डाल सकते हैं, आइए जानते हैं कि कौन-कौन से ग्रह इस महिने अपनी स्थिती बदलने वाले हैं और इसका क्या असर पड़ेगा, साल का दूसरा सूरे ग्रहन, इस बार 2 अक्टूबर 2024 को लगने वाला है, सूरे ग्रहन रात 9 बच कर 13 मिनि पर खत्व होगा, ओक्टूबर 2024 को होने वाला सूरे ग्रहन एक वलायकार सूरे ग्रहन होगा, इस प्रकार के ग्रहन के दौरान चंद्रमा प्रित्वी से इतनी दूर होता है कि वह सूरे को पूरी तरह से ठक नहीं पाता, इसके परिणाम सुरूप सूरे के चारों और एक च खला दिखाई देता है, जिसे रिंग ओफ फायर कहा जाता है, ये साल का दूसरा सूरे ग्रहन होगा, जो एप्रिल 2024 में हुए पूर्ण सूरे ग्रहन के बाद आ रहा है, ओक्टूबर का ये वलायकार ग्रहन दुनिया के कुछ हिस्सों से दिखाई देगा, जहां रिंग इस रिंग ओफ फायर का दृष्य सबसे स्पष्टर होगा, अन्यशेत्रों में ये आन्शिक सूरे ग्रहन के रूप में दिखाई देगा, जहां सूरे ग्रहन नजर आएगा, उतरी अमरीका में, दक्षन अमरीका में, प्रशान एट्लांटिक अंतार्टिका में दिखाई द हाला कि इसे भारत में नहीं देखा जा सकेगा सूरे ग्रहन का सूतक काल लगेगा या नहीं। सूरे ग्रहन के शुरू होने से लगपक बारा घंटे पहले सूतक लगता है। हाला कि साल का दूसरा सूरिक रहन भारत में नहीं दिखेगा, तो सूतक भी मान्य नहीं होगा। इस महीने 9 अक्टूबर को देव गुरु प्रहस्पती उल्टी चाल चलेंगे। वक्री गुरु राशी चक्र की सभी 12 राशियों पर गहरा प्रभाव डालेंगे। बुद्ध भी 10 अक्टूबर को दुला राशी में प्रवेश करेगा, जिससे आपकी बाक्चीत में संतुलन और निश्पक्षिता बढ़ सकती है। इस समय में आप एक दूसरे के नजरियों को बहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। 13 अक्टूबर को शुक्र का व्रिश्पक राशी में गोचर होगा, जो आपको अपनी छिपी हुई इच्छाओं और रिष्टों में गहराई से सोचने पर मजबूर करेगा। 17 अक्टूबर को सूर्य भी राशी परिवर्तन के बाद तुला राशी में प्रवेश करेगा। आईए जानते हैं। गुरुवार दुर्गा अश्टमी और महा नव्मी 11 अक्टूबर दो हजार चौबिस शुक्रवार। दुर्गा विसरजन 12 अक्टूबर दो हजार चौबिस शनीवार। विजय दश्मी दशेहरा 12 अक्टूबर दो हजार चौबिस शनीवार। पापा कुष एकादशी 13 अक्टूबर दो हजार चौबिस रविवार। अश्विन पूर्णिमा 17 अक्टूबर गुरुवार। शरद पूर्णिमा और वालमी की जैनती 16 अक्टूबर दो हजार चौबिस गुरुवार। कार्तिक मास शुरू होगा 18 अक्टूबर 2024 शुक्रवार से, करवा चौथ होगा 20 अक्टूबर 2024 रवीवार, अहुई अश्टमी व्रत होगा 24 अक्टूबर 2024 गुर्वार, रमा एकादशी 28 अक्टूबर 2024 सोमबार, ठंटेरस एवं यमदीपम, 29 अक्टूबर 2024 मंगलवार, काली 14 अक्टूबर 2024 बुद्धवार, नरक्चतुर्दशी एवं छोटी दिवाली 31 अक्टूबर गुरुवार, काली पूजा तमिल दिपावली 31 अक्टूबर 2024 गुरुवार, कुल मिलाकर अक्टूबर का महिना सकारात्म कूर्जा से भरा रहेगा, और कई लोगों के जीवन में खुशाली और तरक्की लाएगा, हाला कि इसके साथ ही आपके लिए इस समय कुछ नई चुनातियां भी लेकर आ सकता है, लेकिन सही उपायों से आप इस महीने का पूरा फायदा उठा सकते हैं, तो चलिए जानते हैं कि ये महीना आपकी राशी के लिए कैसा रहेगा और आपको इस दौरान क्या-क्या उपाय करने चाहिए, मेश राशी, व्यवसाय में वृद्धी मुनाफा पढ़ेगा, अक्टूबर का महीना मेश राशी वालों के रिष्टों पर प्रभाव डालेगा, आपके व्यवसाय में वृद्धी होगी और बाचीत के कौशल पर प्रभाव पढ़ेगा, महीने के शिरुवात में आपका आकरशक और प्रभावशाली व्यक्तित्व रहेगा, आप लोगों से मिलते समय निश्पक्ष द्रश्टी कोण अपनाने के लिए प्रेरित हो सकते हैं, कारिस्थ हल पर सहकर्मी आपका पूरा समर्थन करेंगे, आपको अपने विचारों को व्यक्त करने और अपनी विशेशक गिता दिखाने का मौका मिल सकता है, व्यवसाय में भी काफी वृध्धी होगी, जिससे मुनाफ़ा बढ़ेगा, व्यक्तिकत जीवन में विवाहित लोग अपने जीवन साथी के साथ वीकेंड पर घूमने जा सकते हैं, अपने पार्णर के साथ आप सभी पुराने और चल रहें मुद्दों को हल करने में सक्षम होंगे, कारिस्थल पर आप दुश्मनों और प्रतीसपर्धियों का सामना अच्छे से कर पाएंगे, व्यक्तिका जीवन में रिष्टों में रहने वाले लोग अपने पार्टनर से भावनात्मक रूप से जोड़ने में सक्षम नहीं हो पाएंगे, कपल्स के बीच गहरी और अर्थपूर्ण बातचीत हो सकती है, अब विवाहित लोग किसी पारिवारिक सम्हारों या समाजिक सभा में किसी की और आकर्शित हो सकते हैं, कपल्स के बीच में निकट्टा पढ़ेगी, शारिदे कर्मान से स्वास्त अच्छा रहेगा, उज्जा कस्तर उच रहेगा, आपके लिए जोतिशे उपाय बता देते हैं, जो की है, काम पर जाने से पहले हनुमान जी का आशिरवाद जरूर लेना चाहिए, धन्यवाद, ओम नमस्शिवाए, व्रिशब राशी के जातर, शत्रों पर जीत मिलेगी, घर में खुश्य आएंगी, अक्टोबर का महीना व्रिशब राशी वालों के लिए काम काज में अच्छा महौल लेकर आएगा, आप शत्रों पर जीत हासल करेंगे और एक अच्छा रूटीन बनेगा, महीने के शुरुआत में आप अपनी रोज मर्रा की जिन्दगी को बहतर बनाने और सेहत मंद आदतें अपनाने में कामियाब रहेंगे, यह समय थोड़ा आराम वाला होगा, आफिस में आपको अपने विचार रखने और अपनी काविलियत दिखाने का मौका मिल सकता है, अपनी की बात भी शेयर कर सकते हैं, महीने के बीच में खासकर रचनात्मक काम करने मालों के लिए यह समय अच्छा रहेगा, काम काज का महल बहुत सकारात्मक रहेगा, और आप जादा काम कर पाएंगे, विवाहित लोग किसी के सामने अपने दिल की बात रखने की हिम्मत कर सकते हैं, विवाहित लोगों के घर में खुश्या रहेंगी, महीने के अंत में ओफिस में सहकर्मियों और प्रतीसपर्धियों से बहस करने से बचें, निजी जीवन में आप अपने चाहने वालों की सुरक्षा को लेकर थोड़ा जादा चिंता कर सकते हैं, पती-पत्नी के बीच हूँ प्यार और नस्दीखियां बढ़ेगी, सेहत ठीक रहेगी और उचा का स्तर साम मानने रहेगा, आपके लिए है एक बहुत इंपोर्टन डिप, जरूरत मंदों को पीले कपड़े और खाने पीने की चीज़ें, जैसे कि चने की दाल, आम, केला, ये सब कुछ आप दान कर सकते हैं, धन्यवाद, टाइप ओम नमस्षिवाए इन दी कॉमेंट सेक्षिन, मिथुन राशी के चातर, अविवाहितों को अच्छे विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे, अक्टोबर का महिना मिथुन राशी वालों के लिए उजा से भरा होगा और मोच मस्ती के मौके भी मिलेंगे, महीनी के शुरुआत में आप बहुत ही उत्साहित रहेंगे और अपने विचार खुल कर व्यक्त करेंगे जीवन के हर पहलू में आप रचनात्मक तरीके से सोचेंगे कारस्थल पर आपको ये ध्यान रखना होगा कि जरूरत से जादा अपनी बात न थोपें वरना इससे आपकी चवी पर असर पड़ सकता है बिजनस में कुछ नया प्लान करने का अच्छा समय है लेकिन काम में कुछ अनापेक्षित देरी हो सकती है जिससे आप थोड़े बेचैन भी हो सकते हैं नेजी जीवन में जो लोग अविवाहित हैं वो किसी नए इंसान से बात करते समय अपनी जिंदगी की बातें जरूरत से जादा शेयर कर सकते हैं महिने के मध्य में और अंत में आप सभी मुश्किलों को पार कर लेंगे और अपने प्रोजेक्ट समय पर पूरे कर पाएंगे ये समय रचनात्मक और मनोरंजन के शेत्र में काम करने वालों के लिए अच्छा रहेगा फ्रीलांसर्स कुछ अच्छे प्रोजेक्ट में काम कर पाएंगे निजी जीवन में एक साधारन रिष्टा गंभीर सम्मंद में बदल सकता है जो लोग शादी की योजना बना रहे थे उन्हें किसी पारिवालिक सदस्य के माध्यम से अच्छा प्रस्ताव मिल सकता है महीने के अंद में आप कोई महंगी चीज़ खरीदने में अच्छा खासा खर्चा करेंगे प्रोफेशनल जीवन में सीनियर्स और बॉस के साथ कुछ मतपेद हो सकते है ससुराल वालों के साथ भी कुछ गलित फेहमियां हो सकती है जिससे पती-पत्नी के रिष्टे में असर पड़ सकता है कबबल्स के बीच में प्यार और नस्दीकियां बढ़ेंगी कि शाररे कॉर्मानसिक स्वास्त ठीक रहेगा उजा कस्तर भी अच्छा रहेगा आपके लिए बहुत महत्वपून टिप बता देते हैं किसी भी इंपोर्टेंट काम के लिए घर से निकलने से पहले चीनी मिलाकर एक ग्लास पानी में जरूर पी है धन्यवाद टाइप ओम नमस्षिवाए इन दी कॉमेंट्स कर्क राशी के जातक प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर रहे विध्यार्थियों को अच्छी खबर मिल सकती है अक्टोबर का महिना कर्क राशी वालों के लिए भाफनात्मक स्थिरता लेकर आएगा महिने की शुरुआत में आपका ध्यान घर और परिवार बर जादा रहेगा आप अपने घर के लिए कुछ ऐसा खरीच सकते हैं जिखर की सुन्दर्ता बढ़े और परिवार के लोग आराम से रहे घर का महौल बहुत खुश्चाल रहेगा और फैमिली गेट टुगेधर भी हो सकता है प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर रहे विध्यार्थियों को इस समय अच्छी खबर मिल सकती है काम की बात करें तो काम का बोज हलका रहेगा और माहौल सही योगी होगा लेकिन अपने प्रतियों से सामधान रहें क्योंकि वे आपके पीछे से आपकी महनत पर पानी फेरने की कोशिश कर सकते हैं निजे जीवन में जो लोग रिलेशनशिप में हैं वो पार्टनर से भावनात्मक रूप से जुड़ने में मुश्कल महसूस कर सकते हैं महिने के मध्य में कुछ लोग घर पर एक होम ओफिस सेट अप कर सकते हैं ताकि काम और जिंदगी में संतुलन बना रहे इस समय आपको छोटे छोटे काम भी पूरा करने में जादा महनत करनी पड़ सकती हैं निजे जीवन में अपने चाहने वालों से खुल कर अपने दिल की बात करने की कोशिश करें महिने के अंत में व्यापार में अचानक लाब और बढ़त हो सकती है अविवाहित लोगों को इस समय किसी से कोई वादा ना करने की सलहाद दी जाती है कपल्स की बीच नस्दीकियां साम मान्य रहेंगी शाररे परमासिक स्वास अच्छा रहेगा उजा कस्तर भी ठीक ठाप रहेगा आपको बता देते हैं एक बहुत इंपोर्टेंट टिप आपके लिए वो ये है कि रोज नहाने के पानी में कुलाब जल्की कुछ बूंदे मिलाकर नहाएं टाइपों नमस्षिवाएं इन्धी कॉमेंट सेक्शन्स खन्यवाद बात करते हैं सिंघराशी की प्रिया सिंघराशी अच्छे वित्ति और निवेश के मौके मिल सकते हैं अक्टोबर का महिना सिंघराशी वालों के लिए काम का काफी दबाव दमदार बोलचाल और नई चीज़ें जानने की उत्सुपता लेकर आएगा महिने के शुरुआत में आप अपनी स्किल्स को बहतर बनाने के लिए कुछ नया शुरू करने पर ध्यान देंगे अपनी जिग्यासा बढ़ेगी जिससे आप अपने आसपास की चीज़ों के बारे में अधिक जानने की कोशिश करेंगे काम काच की बात करें तो ये समय सेल्स और मार्केटिंग के शेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा अच्छे वित्य अफसर और निवेश के मौके भी मिल सकते हैं निजे जीवन में आप अपने साथी के साथ आध्यात्मेक और धार्मेक गतिविधियों पर चर्चा कर सकते हैं महीने के मध्य में आपकी समस्याएं सुलजाने की शमता से बिजनस में चल रही बड़ी परिशानी का हल निकल सकता है आप चमक दमक वाले करियर की बजाए स्थिर प्रगती पर ध्यान देंगे निजे जीवन में किसी भी तरह के टकराव से बचने की कोशिश करें जो आपको मन की शांती दे अविवाहित लोग अपने दिल की बात को अधिक सहचता से कह सकेंगे महिने के अंत में ध्यान की कमी से कामकाज में तनाफ हो सकता है इस समय थोड़ा शांत रहने की कोशिश करें आपके लिए शाररे परमान से स्वास ठीक ठाक रहेगा उजा कस्तर साम मान्य रहेगा आपके लिए जोतेश ये उपाए जो मददकार साबित होगा वो कहता है कि रोज सुभ़ गाय को हरी खास खिलाएं और आशिरवाद लें धन्यवाद टाइप ओम नमस्षिवाएं इन दी कॉमेंट सेक्शन कन्या राशी के जातक ओफिस में सीनियर्स और बॉस का साथ मिलेगा अक्चोबर का महिना कन्या राशी वालों के लिए फाइनांस, निजी, जिन्दगी और निवेश पर ध्यान देने वाला रहेगा महिने की शुरुआत में आपकी बातों का महत्वपून प्रभाव होगा और आप लोगों की मदद कर सकेंगे अचानक से आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आपको अपनी आर्थिक सुरक्षा बढ़ाने के लिए कोई और आमदनी का जरिया ढूंडना चाहिए कारिस्थल पर आप सीनियोर्स और बॉस के साथ अच्छे सम्वंद बना पाएंगे आपके अंदर प्रतिस बढ़ा की भावना फीज जादा रहेगी निजी जीवन में जो लोग अविवाहिद है वे किसी से ओनलाइन प्लाटफॉर्म पर मिलकर उसकी तरफ आकर्शित हो सकते हैं जो लोग रिष्टे में हैं वे भविश्य को लेकर बातचीत कर सकते हैं महिने के मद्धे में आप कामों को जादा पुशलता से निक्टाएंगे जिससे आपके सीनियोर्स प्रुभावित हो सकते हैं हाला कि इस समय आप कुछ फैसलों में थोड़ा अस्वंजस महसूस कर सकते हैं निजी जीवन में आप अपने पार्टनर के साथ फाइनांस की बातें कर सकते हैं रिष्टे में सकरात्मक बदलाव और प्यार बढ़ता हुआ महिने के अंत में आप मौज मस्ती की गतिविधियों में शामिल होंगे और अपनी शारिरेक और मानसिक सेहत का ध्यान रखेंगे जो लोग रिष्टे में हैं वे भविशे की प्लानिंग पर बात कर सकते हैं और उस दिशा में कुछ कदम भी उठाएंगे कपल्स के बीच प्यार और नस्दीकियां सामान्य से जादा रहेंगी शारिरेक और मानसिक स्वास्थ अच्छा रहेगा उर्जा कस्तर भी उचा रहेगा अब आपको बता देते हैं चोतिशे उपाएं जो मददकार साबित होगा रोज सुबर हनुमान चालिसा का पार्ट करना शुरू करें धन्यबाद टाइकों नमस्षिवाएं इन दी कॉमेंट सेक्षिन तुला राशी प्रिय तुला राशी के चातर वित्तियस खिती में सुधार होगा रोमांटिक प्रस्ताव मिल सकते हैं अक्टोबर का महिना तुला राशी वालों के लिए आशावाद और सुभाविक आकर्शन लेकर आएगा महिने के शिरुवाद में आप में एक अलग ही आकर्शन और आखों विश्वास नजर आएगा आप लोगों से जादा घुल मिल पाएंगे जिससे आपका आत्म सम्मान भी बढ़ेगा कारस्तर पर आपके विचारों से सहकर्मी काफी प्रेरित होंगे और आपके साथ काम करके उन्हें अच्छा महसूस होगा वित्य स्थिती में सुधार होगा और अच्छे वित्य मौके भी मिल सकते हैं निजी जीवन में शादिशुदा लोग अपने जीवन साथी के साथ किसी धार्मिक जगाद पर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं जो लोग अविवाहित हैं उन्हें किसी ऐसे व्यक्ति से रोमांटिक प्रस्ताव मिल सकता है जिसके साथ वे काफी समय से बाग कर रहे थे महिने के मध्य में कुछ प्रतिस पर भी आपकी प्रतिश्था या सामाजिक छवी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन इस समय आप अपने सीनियर्स के साथ बाचीत करते हुए अपने पेशेवर जीवन के लिए बहतरीन आईटी आस पर काम कर पाएंगे निजी जीवन में कुछ लोग अपनी परसनल स्पेस को प्राथमिक्दा दे सकते हैं विवाहित लोग बच्चे की प्लानिक को लेकर बाचीत कर सकते हैं महिने के अंध में आप अपनी सारवजन एक चमी को लेकर चिंतित रहेंगे और इसे सुधानने के लिए कोशिश करेंगे काम और जिंदगी के बीच संतुलंग बिगड सकता है क्योंकि आप पूरी तरह से काम और पेशिवर विचारों में डूबे रहेंगे कपल्स के बीच प्यार और नजदीक या बढ़ेंगे शाररे को मांसिक स्वास सचा रहेगा और जाकस्तर सामाने से जादा रहेगा आप के लिए जोतिशे उपाय कहता है कि तामे के ग्लास से पानी पीना शुरू करें धन्यवाल टाइप ओम नमस्षिवाएं इन दी कॉमेंट सेक्शन बात करते हैं व्रिशिक राशी की तुप्रिय व्रिशिक राशी के चातर गैर जरूरी खर्चों से बज़ें समझदारी से ही कोई भी फैसला ले अप्टोबर का महिना व्रिशिक राशी वालों के लिए गैर जरूरी खर्च समझदारी और आथ्यात्मिक्ता में दिल्चस्पी लेकर आएगा महिने के शिवरात में आप जादा दयालू हो जाएंगे और दूसरों की मदद करनी की सोचेंगे इस समय आप अपने पुराने फैसलों के बारे में भी सोच सकते हैं कारिस्थल पर सीनियर्स के साथ मतभेद हो सकते हैं जिससे महौल थोड़ा खराब हो सकता है इस दौरान खर्चे भी बढ़ सकते हैं और कुछ अंचाही खर्चे भी आ सकते हैं निजे जीवन में आप समाज में कुछ ऐसा अनुभव करेंगे जिससे आपकी आध्यात्मिक्ता में रुची बढ़ सकती है। अपने पार्टनर के साथ जादा समय बिताना या उनसे जुडाव महसूस करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है जिससे आपके रिष्टे पर असर पड़ सकता है। महिने के बीच में आपको अपने काम को लंबी अवधी के लक्षियों के साथ जोड़ कर देखने की सलहा दी जाती है। बिजनस वाले लोग कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले अच्छे से सोचें। निजे जीवन में रिष्टे में थोड़ा तनाव हो सकता है। हाला कि माता पिता अपने बच्चों के साथ अच्छा समय बिता सकते हैं और वीकेंड पर कहीं बाहर जा सकते हैं। महिने के अंत्र में जो विध्यारती उच्छ शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें अच्छी ख़बर मिल सकती है। जो लोग रिष्टे में हैं वे अपने पार्टनर के साथ कुछ गहरी बाते कर सकते हैं। इस समय कबल्स के बीच प्यार थोड़ा कम हो सकता है। शाररे को मानसिक स्वास सामानने से कम रहेगा, उर्जा कस्तर ठीक ठात रहेगा। आपके लिए जोतिशिय उपाएं ये है कि रोज सुभा सूर्य नमस्कार करना शुरू करें। टाइप ओम नमस्षिवाएं इन्दी कॉमें सेक्षिन। धन्यवार। धनुराशी, प्रिय धनुराशी के चातर, कला और रचनात्मक शेत्रों में कारेरत लोगों के लिए बहुत अनुपूल रहेगा ये समय। अक्टोबर का महिना धनुराशी वालों के लिए वैवाहिक जीवन और करियर के लक्षियों पर धियान देने के लिए महत्वपून रहेगा। महिने के शुरुआत में आप जादा निट्वर्किंग इवरिंस में हिस्सा ले सकते हैं जिससे आपकी सामाजिक संपर्क बढ़ेंगे। इस समय आपको अपने शेत्र के किसी सीनियर व्यक्ती से मार्व दर्शन मिल सकता है जो आपकी भविश्य के फैंसलों में मदद करेगा। कारिस्थल पर बिजनस करने वाले लोगों के लिए अपने पार्टनर के साथ तालमील बठाना मुश्किल हो सकता है और कुछ मत्रेट भी हो सकते हैं लेकिन नौपरी करने वालों के लिए ये समय टीम प्रोजेक्स को लेकर अच्छा रहेगा। निजे जीवन में जो अविवाहित लोग टेट पर जा रहे हैं उन्हें गुस्से और चालाकी से बचने की सरहा दी जाती है। महिने के बीच में आपका बढ़ा हुआ फोकस सीनियर्स का धियान आकरशित करवा सकता है। ये समय फ्रीलांसर्स के लिए बहुत अच्छा रहेगा जो की कला की शेतर में चुड़े हुए हैं। अच्छे काम और प्रजेक्स मिलने के भी संकेत हैं। कबर्स के बीच नजदीकियां बढ़ेंगे शाररे पमाजिक स्वास अचा रहेगा, उजा कस्तर उचा रहेगा। आपके लिए जोतिशे उपाई ये हैं कि चान्दी के गलास से पानी बीना शुरू करें। धन्यवाद। मकर राशी बिजनस करने वालों को अच्छा मुनाफ़ा होगा। अक्टोबर का महिना मकर राशी वालों के लिए महत्वकान शाय और फुर्षाल पारिवारिक माहौल लेकर आएगा। महिने के शुरुआत में आप में भरपूर मूर्जा होगी और आप अपने प्रोफेशनल जीवन के सभी चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहेंगे। आप अपनी काम्याभी को प्रभावी ढंग से पेश करेंगे और अपने लक्षयों को पाने के लिए महनत करेंगे। कारिस्थल पर माहौल सहीयोगी रहेगा और आप अपने करियर की प्रगती से संतुष्ट महसूस करेंगे। अब आप अगले कदम की और बढ़ने की सोचेंगे। अगर कोई कानुई मामला चल रहा है तो इस समय आपको अच्छी खबर मिल सकती है। नेजी जीवन में अवविवाहित लोग सामाजिक समारों में किसी व्यक्ती से मिल सकते हैं। आप अपनी मा या परिवार की किसी अन्य वरिष्ट सदस्य के साथ अच्छी बाचीत कर सकते हैं। महिने के मध्य में बिजनस करने वालों को अच्छा मुनाफ़ा होगा और व्यापार में तेजी रहेगी। अगर आप फंडिंग की तलाश में हैं तो ये आपके आइडियाज को निवेशिकों के सामने रखने का बहतरीन समय है। निजी जीवन में शादेशुदा लोग पास के किसी मंदर में साथ जाने का फैसला कर सकते हैं। जो लोग रिष्टे में हैं उन्हें अपने पार्टनर के साथ गहरी बापचीत करने का मौका मिल सकता है। आप अपने पार्टनर पर हावी ना हो इस वात का ध्यान रखें। चालाखी आपको नहीं दिखानी चाहिए इस समय पर। कपल्स के बीच प्यार सामाने रहेगा, शारुरे को मानसिक स्वास्त संतूर शनक रहेगा, उर्जा कस्तर सामाने से अधिक रहेगा। आपके लिए जोतिशे उपाय बता देते हैं। रोज सुबह भगवान सूर्य को चल अर्पित करें और गायतरी मंत्र का चाप करें। धन्यबाद। टाइक ओम नमर्शिवार इंदी कॉमेंट सेक्शन। कुम्भराशी लाइफ पार्टनर का पूरा साथ मिलेगा। अक्टोबर का महिना कुम्राशी वालों के लिए उच्छ शिक्षा किस्मत का साथ और ताम से जुड़ी यात्राओं से जुड़ा रखेगा। महिने की शिरुवात में जो लोग विदेश में उच्छ शिक्षा प्राप्त करने की तैयारी कर रहे हैं या योजना बना रहे हैं उन्हें एड्मीशन या यात्रा से जुड़ी अच्छी खबर मिल सकती है। कुछ लोग अपने वर्दमान मुद्दों को हल करने के लिए नए तरीक्या आजमा सकते हैं। कारिस्थल पर बिजनस करने वालों को कोई अच्छी टील प्राप्त हो सकती है। अगर डेड्लाइन करीब है तो प्रोजेक्ट पूरा करने या टागिट हासल करने के लिए आपको जादा काम करना पड़ सकता है। नजी जीवन में जो लोग रुष्टे में हैं वे अपने रिश्टे में अगला कदम उठाने का फैसला कर सकते हैं और इसमें पार्टनर का भी पूरा सही उप रहेगा। महिने के बीच में काम के मामले में आपको समझदारी से काम लेने और अपने काम काजव माहौल के हर पहलू से समझने की कोशिश करनी चाहिए। काम की वज़े से यात्रा के संकियत हैं। निजी जीवन में अविवाहित लोग किसी की बुद्धी मता से आकर्शित हो सकते हैं। महिने के अंत में आप अपने काम के रुटीन को व्यवस्थित करने और सारे काज़ी काम समय पर पूरा करने की कोशिश कर सकते हैं। कपल्स के बीच प्यार धोड़ा कम रहेगा, शारेरेक और मांसिक स्वास सामान्य रहेगा, पूर्जा कस्तर बूचा रहेगा। अब बता देते हैं जोतिशिय उपाए। रोज सुभग गाय को भरी खास खिलाए और आशिरवाद लें। धन्यवाद। मीन राशी, करियर में तरक्की और अच्छे नतीजे आशा अनुरूप दिखाई देंगे। ऑक्टोबर का महिना मीन राशी वालों के लिए कुछ स्वास समंधी परिशानिया और एक आकर्शक व्यक्तित्व लेकर आएगा। महिने की शुरुआत में जिन लोगों की इम्म्यूनिटी कमजोर है या वे किसी छोटी मुटी स्वास समस्या का सामना कर रहे हैं उन्हें थोड़ी तकलीफ हो सकती है। लेकिन ऐसा केवल कुछ समय के लिए महसूस जादा होगा। कुल मिलाकर अगर आप मौके का सही फायदा उठाते हैं तो आप हर जगा लोगों की नजरों में रहेंगे। कारिस्थ हल पर करियर में तरक्की और अच्छे नतीजे साफ दिखाई देंगे। बिजनस करने वालों को सलहा दी जाती है कि जादा उमीदें और बड़ी बड़ी डील के चपकर में अपना नुकसान करवाने से बचे। निजी जीवन में जो लोग रिष्टे में हैं वे अपने पार्टनर के साथ धाबनात्मक तौर पर अधिक यहराई से जोड़ सकते हैं और उनके बीच नस्दीकियां बढ़ सकती हैं। महीने के बीच में आपके सेहं कर्णी आपकी मेहनत से प्रेरित होंगे लेकिन इससे आपके प्रतिसपरधियों का ध्यान भी आपप और आएगा। ससुराल वालों के साथ बहुत सकारात्मक माहौल रहेगा और पुराने मुद्ध सुलशने के संकेत हैं। आईने के अंत में खासकर मनुरंजन के शेत्र में काम करने वालों के लिए अच्छा समय रहेगा माता पिता अपने बच्चों के साथ बहुत कुछ हाल समय पे प्राएंगे कपल्स के बीच प्यार और नस्तीकियां बढ़ेंगे शाररे पमान से स्वास अच्छा रहेगा कि अेलिए टों एका समय प्राएंगे